अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूं कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। स्टूडेंट, जैसे कि हमने लास्ट टाइम जो है आयनाइजेशन एनर्जी के मुतालिक बात की थी, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं हम डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता है, और दूसरा हम देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है इसका ट्रेंड अलॉन्ग the group और अलॉन्ग the period जो है किस तरह से वेरी करेगा। तो जी स्टूडेंट, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि हम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात करेंगे, तो first of all electron affinity को डिफाइन कर लेते हैं, फिर हम समझेंगे कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होती क्या है, और फिर हम जाएंगे towards the factors that will contribute, that will affect the electron affinity. So electron affinity को डिफाइन करते हैं। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हम कहते हैं कि the minimum amount of energy that will evolve when we add an electron to the outermost shell of the gaseous atom. हम जब भी किसी एक एटम के आखिरी शेल में इलेक्ट्रॉन को ऐड करते हैं तो जो कम से कम एनर्जी रिलीज होती है इसको हम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहते हैं। इसको जरा समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल, एक मेरे पास एटम जिसका ये सेंटर पॉइंट न्यूक्लियस है, ये इसका फर्स्ट ऑर्बिटल, ये इसका सेकंड ऑर्बिटल, और let suppose मैं कहता हूँ ये इसका थर्ड ऑर्बिटल है। ठीक हो गया। अब ये आपने याद रखना है, बोहर एटॉमिक मॉडल में आप ये बात पढ़कर आ चुके हो कि जब भी हम किसी एक शेल की बात करते हैं तो शेल की एनर्जी फिक्स होती है। ठीक है, हमेशा याद रखना है आपने कि शेल की एनर्जी हमेशा फिक्स होती है। ठीक हो गया। और जब भी किसी एक शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है तो वो इलेक्ट्रॉन उस शेल के इक्विवेलेंट एनर्जी रखता है, तभी वो उस ऑर्बिटल में रिवॉल्व करता है। ठीक है, यानी कोई इलेक्ट्रॉन अगर किसी ऑर्बिटल के अंदर मौजूद है तो अगर जो वो उस ऑर्बिटल के इक्विवेलेंट एनर्जी कैरी करेगा तभी वो इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिटल में रिवॉल्व कर पाएगा। अगर उसकी एनर्जी कम या ज्यादा हो जाए उस ऑर्बिटल से तो वो इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिटल में मूव नहीं करेगा। समझ आ रही है? Orbital will always have fix energy और इसके साथ साथ दूसरी बात ये कि जब ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिटल के इक्विवेलेंट एनर्जी कैरी करेगा, तभी वो इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिट के अंदर मूव कर पाएगा। दो बातें हो गई। थर्ड पॉइंट याद रखिएगा, जैसे जैसे आप न्यूक्लियस से दूर जाते हैं, जैसे जैसे आप न्यूक्लियस से दूर जाते हैं यानी कि आप ऊपर वाले ऑर्बिटल्स की तरफ को मूव करते हैं, तो जो ऑर्बिटल्स की एनर्जी है उसमें इजाफा होता है। यानी मैं आपसे कहूं कि ये दो ऑर्बिटल हैं, ये एक 1 है, ये 2 है, तो मैं कहूंगा कि 1 वाला जो ऑर्बिटल है, फर्स्ट ऑर्बिटल जो है, ठीक है, <clears throat> इसकी एनर्जी कम होगी, सेकंड ऑर्बिटल की एनर्जी ज्यादा होगी। फर्स्ट ऑर्बिटल की एनर्जी कम है, सेकंड ऑर्बिटल की एनर्जी क्या है, ज्यादा है। ठीक हो गया। तो इस तरीके से अगर मैं आपसे कहूं कि जी थर्ड की क्या होगी, आप कहेंगे थर्ड की फिर सेकंड और 1 से दोनों से ज्यादा होगी। ठीक है, तो जैसे जैसे आप इलेक्ट्रॉन सॉरी ऑर्बिटल की बात करते हैं और वो दूर जा रहा है न्यूक्लियस से, तो ऑर्बिटल की एनर्जी में इजाफा होता है। अब अगर मैं आपसे कहूं कि इलेक्ट्रॉन यहाँ कहीं मौजूद है, क्योंकि देखिए ना, हम इस वक्त बात कर रहे हैं ऐसे इलेक्ट्रॉन की जो एटम का हिस्सा नहीं है, वो इलेक्ट्रॉन हम ऐड करना चाहते हैं उस ऑर्बिटल में। यही तो हमने कहा है the minimum amount of energy will release evolve, ठीक है, when we add an electron, when we add an electron यानी कि इलेक्ट्रॉन की हमने एडिशन करनी है। इलेक्ट्रॉन एडिशन कौन सा होगा, जो कि उस एटम का हिस्सा नहीं होगा, वो उस एटम से बाहर है, तो ये इलेक्ट्रॉन है जिसको हमने ऐड करना है। ठीक है, अब चूंकि ये एटम का हिस्सा नहीं है, मींस के इसकी एनर्जी इस लास्ट ऑर्बिटल से ज्यादा होगी। अब ये इलेक्ट्रॉन उसी वक्त इस ऑर्बिटल का हिस्सा बनेगा कि जब ये इलेक्ट्रॉन अपनी जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो रिलीज कर दे और equivalent to this orbital energy carry करे, तभी वो इलेक्ट्रॉन इस एटम का हिस्सा बन सकता है, इस ऑर्बिटल का हिस्सा बन सकता है। मुझे उम्मीद है ये पॉइंट समझ आया होगा। मैंने कहा कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से बहुत दूर है, इवन इस ऑर्बिटल से ज्यादा दूर है, तो इसके पास एक्स्ट्रा एनर्जी होगी, इसके पास हायर एनर्जी होगी। अगर हम चाहते हैं कि इस ऑर्बिटल को सॉरी इस इलेक्ट्रॉन को इस ऑर्बिट का हिस्सा बनाएं, तो ये सिर्फ उसी वक्त मुमकिन है कि जब ये अपनी एक्स्ट्रा एनर्जी रिलीज करेगा। जब ये क्या करेगा, हम जब इसको जो है ऐड करेंगे to the outermost shell, तो ये अपनी एक्स्ट्रा एनर्जी रिलीज करेगा, ठीक है, ताकि ये इलेक्ट्रॉन इस ऑर्बिटल के इक्विवेलेंट एनर्जी कैरी कर सके और इस ऑर्बिटल का हिस्सा बन सके। ठीक हो गया, तो एक्स्ट्रा एनर्जी इसने रिलीज कर दी और जो एक्स्ट्रा एनर्जी इसने रिलीज की है इसको हम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहते हैं। इसकी यानी जो एनर्जी रिलीज हुई इलेक्ट्रॉन की, जो उसने एनर्जी रिलीज की है, इसको हम क्या कहते हैं, it is called the electron affinity. I think so ये पॉइंट आपको समझ आ चुका होगा। सो कम से कम एनर्जी के जब हम इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे किसी एक एटम के आखिरी शेल में तो एनर्जी रिलीज होगी, इस एनर्जी को हम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का नाम देते हैं। होप सो आपको समझ आ चुकी होगी। एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूं, फ्लोरीन की बात कर लेते हैं। फ्लोरीन में अगर हम एक इलेक्ट्रॉन की एडिशन करेंगे तो फ्लोरीन अपने आप को कन्वर्ट करेगा इनटू फ्लोराइड आयन। ठीक हो गया, और जो एनर्जी रिलीज होगी that is delta H equals to delta H represent करता है हीट को या आप कह लें टेम्परेचर या एनर्जी को। ठीक है, ये है 328 किलो जूल पर मोल, यानी इतनी एनर्जी जो है वो रिलीज होगी कि जब एक इलेक्ट्रॉन हम ऐड करेंगे फ्लोरीन में तो फ्लोरीन अपने आप को फ्लोराइड आयन में कन्वर्ट करेगा। तो मुझे उम्मीद है कि यहां तक की तमाम बातें आपको समझ आ चुकी होंगी, ठीक है। अब हम थोड़ा सा आगे मूव कर सकते हैं और हम देख सकते हैं कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि कंट्रीब्यूट करते हैं या जो इफेक्ट करते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की वैल्यू पे, ठीक है। तो जल्दी से उस तरफ मूव करते हैं और नंबर यानी लिस्ट डाउन करते हैं तमाम उन फैक्टर्स को जो कि इफेक्ट करते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पे। सो पहला फैक्टर, यानी ये तमाम वही फैक्टर्स हैं जो कि आपने आयनाइजेशन एनर्जी के लिए भी देखे थे। First one size of the atom है, साइज ऑफ एटम। दूसरा हमारे पास आ जाएगा शील्डिंग इफेक्ट। तीसरा हमारे पास आ जाएगा न्यूक्लियर चार्ज। ठीक हो गया, ये तीन पॉइंट्स हैं। अब इसका मैं सामने इसके ट्रेंड राइट कर देता हूं और फिर उस ट्रेंड को मैं एक्सप्लेन करूंगा। ट्रेंड राइट करके उसको एक्सप्लेन कर देता हूं। हम कहते हैं कि along the period, along the group, electron affinity decrease। ये पहला पॉइंट है। इस तरीके से सेकंड पॉइंट हमारे पास क्या होगा, along period electron affinity increase। अब हम देखते हैं कि ये फैक्टर्स किस तरह से एक्सप्लेन करेंगे इन दो पॉइंट्स को, ठीक है। हम इन दो पॉइंट्स को with the help of these factors explain करते हैं, ठीक है। सबसे पहले साइज ऑफ the atom, और उसके लिए फिर से वही एग्जांपल राइट करूंगा जो पहले भी एग्जांपल राइट की थी, जैसे कि लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, इनका कंपेयर कर लेते हैं। तो पीरियड नंबर 2, 3, 4 एंड 5, यानी कि 2 शेल, 3 शेल, 4 शेल, 5 शेल, ये नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहे हैं, एटॉमिक साइज इंक्रीज कर रहा है, नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहे हैं, शील्डिंग इफेक्ट इंक्रीज कर रहा है, फिर एटॉमिक साइज इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। So size of the atom के इंक्रीज करने से या फिर शील्डिंग इफेक्ट के इंक्रीज करने से जो है हमारे पास क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूं, जैसे ये सेंटर पॉइंट न्यूक्लियस है, ये पहला शेल, यहाँ इलेक्ट्रॉन मौजूद है, let suppose यहाँ इलेक्ट्रॉन मौजूद है, ठीक है। अगर जो एटॉमिक साइज इतना ही रहेगा तो डिस्टेंस ज्यादा है, डिस्टेंस ज्यादा होने से एनर्जी भी ज्यादा रिलीज होगी। अगर ऐसा हो जाए कि ये हमारा सेंटर पॉइंट न्यूक्लियस एक एटम का, और अब हमारे पास ये साइज है, इलेक्ट्रॉन यहाँ कहीं मौजूद है। अब देखो ना, distance between the outermost electron यानी आउटर मोस्ट शेल और इलेक्ट्रॉन कम हो चुका है तो कम एनर्जी रिलीज होगी। समझ आ रही है आप लोगों को? देखो जब आप एटॉमिक साइज इंक्रीज करते हो, एटॉमिक साइज के इंक्रीज करने से यानी नंबर ऑफ शेल्स के इंक्रीज करने से या इवन शील्डिंग इफेक्ट के इंक्रीज करने से क्या होता है कि आपका जो आउटर मोस्ट शेल है वो न्यूक्लियस से दूर हो जाता है। जब न्यूक्लियस से दूर होता है तो फिर आउटर मोस्ट शेल की एनर्जी भी ज्यादा होती है। जब आउटर मोस्ट शेल की एनर्जी ज्यादा होती है तो फिर जो आने वाला इलेक्ट्रॉन होता है उसको बहुत कम एनर्जी रिलीज करनी पड़ती है कि वो अपनी एनर्जी को आखिरी शेल के एनर्जी से मैच करवा सके, यानी कि उसके इक्विवेलेंट करवा सके, ठीक है। सो वो कम एनर्जी रिलीज करता है। जैसे कि आपने देखा इसमें एनर्जी कम रिलीज हुई, इसमें एनर्जी ज्यादा रिलीज हुई, क्योंकि जब साइज छोटा होता है आखिरी शेल की एनर्जी कम होती है तो जो इलेक्ट्रॉन है उसको ज्यादा एनर्जी रिलीज करनी पड़ती है ताकि वो आउटर मोस्ट शेल की एनर्जी के इक्विवेलेंट एनर्जी कैरी कर सके। जब एटॉमिक साइज बड़ा होगा, आउटर मोस्ट शेल दूर है, आउटर मोस्ट शेल दूर है तो उसकी एनर्जी भी ज्यादा होगी, सो इलेक्ट्रॉन को फिर कम एनर्जी रिलीज करनी पड़ेगी, क्योंकि ज्यादा एनर्जी ही रिक्वायर होगी कि वो आउटर मोस्ट शेल का हिस्सा बन सके। इसलिए हम देखते हैं कि साइज ऑफ the atom के इंक्रीज करने से या शील्डिंग इफेक्ट के इंक्रीज करने से डाउन the group हमारे पास ये होता है कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में डिक्रीजमेंट आती है, कमी होती है, ठीक है। और इसके बजाय अगर हम इधर देख लें, लिथियम का एटॉमिक नंबर 3, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर 4, बोरॉन का एटॉमिक नंबर 5, कार्बन का एटॉमिक नंबर 6, नाइट्रोजन का atomic number 7 and up to so on, ठीक है। अब आप देख रहे हैं ये सारे पीरियड 2 से बिलोंग करते हैं, इन सब में नंबर ऑफ शेल सेम, ठीक है, शील्डिंग इफेक्ट कांस्टेंट हो गया, लेकिन एक काम हो रहा है वो क्या कि एटॉमिक नंबर इंक्रीज कर रहा है। जब एटॉमिक नंबर इंक्रीज कर रहा है it means के न्यूक्लियर चार्ज में इजाफा हो रहा है, पॉजिटिव चार्ज इंटेंसिटी ऑफ यानी पॉजिटिव चार्ज की जो इंटेंसिटी है अपॉन the nucleus वो बढ़ रही है। जब positive charge intensity upon the nucleus बढ़ेगी तो उसकी अट्रैक्शन पुल जो है इलेक्ट्रॉन पे वो बढ़ेगी। जब अट्रैक्शन की पुल बढ़ेगी तो हमने देखा था कि एटॉमिक साइज डिक्रीज करेगा, और जब एटॉमिक साइज डिक्रीज करता है तो फिर हम कहते हैं आखिरी शेल की एनर्जी में कमी आती है, कम हो जाता है, ठीक है। जब आखिरी शेल की एनर्जी कम होगी सो इलेक्ट्रॉन को और ज्यादा एनर्जी रिलीज करनी पड़ेगी ताकि वो कम एनर्जी एक्वायर कर सके और वो ऑर्बिटल की एनर्जी के इक्वल हो सके, ठीक है। सो हम फिर कहते हैं कि अलोंग the period हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी वैल्यू है that will always increase, वो इंक्रीज करती है, वो ज्यादा होती है, वो बढ़ती है, ठीक हो गया। इसी पॉइंट को हम एक और तरीके से भी देख सकते हैं। अगर आप इस पे गौर करें, ठीक है, तो ये पॉइंट यानी जो पॉइंट मैंने अभी बताया आपको वो ये पिक्चर भी शो कर रही है। Down the group electron affinity कम हो रही है just because the increase of size and shielding effect, ठीक है। और अलोंग the period अगर आप देखेंगे लेफ्ट टू राइट जाते हुए तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी वैल्यू जो है that will decrease, सॉरी इंक्रीज, ठीक है, वो इंक्रीज करती है, ठीक है, इंक्रीज करती है। रीजन क्या है कि एटॉमिक साइज जो है आपका वो डिक्रीज हो रहा होता है, न्यूक्लियर की जो पुल है, न्यूक्लियस की जो पुल है over the electron, outermost electron वो बढ़ती है, जिससे कि एटॉमिक साइज श्रिंक करता है और इलेक्ट्रॉन जो है it require to release more energy in order to make its energy equal to the outermost orbital of the atom, ठीक है, इसलिए हम कहते हैं कि वो ज्यादा एनर्जी रिलीज करता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हमेशा इंक्रीज करती है अलोंग the period. Still आपको कोई कंफ्यूजन रह गई हो, कोई पॉइंट मिस कर दिया या नहीं समझ आई, ठीक है, तो आप मुझसे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको जरूर रिस्पॉन्स दूंगा। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट सेशन में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।